अगर आप आलू खाने के शौकीन हैं तो आप मेरी ये सबसे फेवरेट आलू वाली रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। कोई मसाला नहीं इस्तेमाल करेंगे और बनाने में सिर्फ 10 मिनट लगेंगे।
तो चलिए आज की मज़ेदार aloo ki recipe को शुरू करते हैं।
सुपर टेस्टी aloo fry बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 500 ग्राम उबले हुए आलू लिए हैं। आलू का छिलका निकाल लिया है मैंने। मैंने इन आलू को प्रेशर कुकर में तीन सीटी आने तक उबाला है। गैस का फ्लेम मीडियम रखा था मैंने उबालते वक्त। तो यहाँ पे ना आलू के हम दो टुकड़े कर लेंगे। अगर आप छोटे वाले आलू का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप उसे काटे नहीं, और अगर आप इससे बड़े आलू का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसके चार टुकड़े कर लें। तो यहाँ पे ना आप देख सकते हैं कि आलू को मैंने ओवर कुक नहीं किया है। यहाँ पे 90 परसेंट ही आलू को पकाया मैंने। अब हम इस आलू को अलग रख देंगे और एक चटनी बनाएँगे, हरी वाली चटनी। तो उसके लिए यहाँ पे मैंने एक चौथाई कप धनिया पत्ता लिया है, आठ से दस हरी मिर्च ले लेंगे, इसके साथ बारह से तेरह छिला हुआ लहसुन और तीन इंच अदरक ले लेंगे। तो हमें ना इन सबको क्रश कर लेना है। आप चाहे तो मिक्सर में भी पीस सकते हैं, लेकिन कुटा हुआ मसाला जो है ना वो ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो यहाँ पे जैसे महाराष्ट्रियन ठेचा बनता है या फिर कुटी हुई जो चटनी बनाते हैं ना, वैसे ही हम इसे क्रश कर लेंगे। अगर आप तीखा कम खाते हैं तो हरी मिर्च का इस्तेमाल कम करें। तो पहले मैंने अदरक, लहसुन और हरी मिर्च डाला है। जैसे ये क्रश हो जाएगा तब हम इसमें ये धनिया पत्ता डाल के क्रश कर लेंगे। धनिया पत्ता जो है ना वो फिसलता है थोड़ा, तो यहाँ पे मैंने एक साथ नहीं डाला है। और इसके बाद इसे ऐसे क्रश कर लें। तो इस आलू का यही सीक्रेट इंग्रेडिएंट है। तो ये हमारा ग्रीन पेस्ट बनके तैयार हो गया है। अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पे एक कढ़ाई लेंगे और उसमें चार चम्मच तेल गरम करेंगे। तेल के गर्म होते ही हम इसमें डेढ़ छोटे चम्मच जीरा डालेंगे। जीरा का इस्तेमाल ज़्यादा करना है। इसके बाद हम इसमें ये आलू डाल देंगे। आलू को हमें कम से कम चार से पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम पे फ्राई कर लेना है। मतलब आलू को तब तक फ्राई करना है जब तक उसके ऊपर ना क्रिस्पी गोल्डन वाली लेयर नहीं दिखने लगे। ये देखिए, इसे ऐसे मिला दें। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे, हाई नहीं रखना है, लो नहीं रखना है, मीडियम रखना है और आलू को कवर नहीं करना है। बस बीच बीच में आपको इसे ऐसे मिक्स करते रहना है ताकि सारे आलू जो है वो बराबर क्रिस्पी हो। चार मिनट बाद हम इसमें डाल देंगे हल्दी और नमक। तो यहाँ पे इतने आलू में आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल दें और स्वाद के अनुसार नमक डाल दें। अगर आपको स्वाद के अनुसार नहीं पता है तो आप इसमें एक छोटा चम्मच यहाँ पे नमक डाल दें। अब हम इन दोनों को अच्छे से मिला देंगे। तो हल्दी डालने के बाद ना गैस का फ्लेम कम करना है, क्योंकि जैसे ही मसाले आलू के ऊपर चिपकेंगे, मतलब हल्दी जो है ना वो चिपकेगा तो ये जलने लगेगा। तो यहाँ पे गैस का फ्लेम आपको लो कर देना है और एक मिनट और पकाना है। तो यहाँ पे हल्दी और नमक डालने के बाद आलू जो है वो और भी ज़्यादा क्रिस्पी हो गया है। तो बस अब हम यहाँ पे वो हरा वाला पेस्ट डाल देंगे जो हमने ये कूट के रखा है। मिला दें इसे अच्छे से और इसमें कोई मसाला नहीं डालना है, सिर्फ हल्दी, नमक और ये पेस्ट। एकदम डिफरेंट और अमेजिंग रेसिपी है। मतलब हम ट्रैवल में जाते हैं ना या नाश्ते में कुछ भी पराठे के साथ कोई सब्ज़ी नहीं समझ में आती है तब हम ये बनाते हैं। जो भी खाता है ना हर कोई तारीफ़ करता है इसकी। तो ये मसाला डालने के बाद ढक के इसे तीन मिनट धीमी आंच पे पकाना है। बीच बीच में आप इसे ऐसे चलाते रहें।
तो जो हमने इसमें ये कुटा हुआ मसाला डाला है ना, ये जो पेस्ट, उसकी वजह से आलू जो है वो और भी ज़्यादा क्रिस्पी हो जाएंगे। ये देखिए, आप देख सकते हैं इसके ऊपर जो है वो क्रिस्पी लेयर दिखने लगी होगी आपको। बस इसे आधे मिनट और पकाएंगे और गैस को बंद कर देंगे। तो यहाँ पे गैस का फ्लेम लो रखा है मैंने। आधे मिनट होते ही हम आलू को ऐसे मिक्स करेंगे और ये हमारा aloo fry जो है वो बन के तैयार हो गया है। ये देखिए। तो अब हम इसमें डाल देंगे एक बड़ा चम्मच नींबू का रस। तो यहाँ पे नींबू का रस डालने से पहले गैस को बंद कर दें। कभी भी नींबू ऐड करने के बाद पकाए नहीं। गैस बंद करने के बाद ये एक चम्मच नींबू का रस डाल के इसे मिक्स करें और उसके बाद गर्मा गर्म सर्व करें। लास्ट में आप चाहिए तो इसके ऊपर बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डाल सकते हैं, उससे ये और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो यहाँ पे नींबू डालने के बाद मैंने इसे मिला दिया और ये हमारा सुपर टेस्टी aloo fry जो है वो बन के तैयार हो गया है। तब हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो सर्व करने के लिए मैं इसे एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। आप इस aloo ki sabzi को रोटी, पूड़ी या पराठे किसी के साथ खाएं, बहुत ही अमेजिंग लगता है। मतलब एकदम बता नहीं सकती, मतलब ये देख के ही मेरे मुंह में पानी आ रहा है। तो आप इस सुपर टेस्टी aloo ki recipe को ज़रूर ट्राई करें। ये aloo ki sabzi आपको बहुत पसंद आएगी। अगर आज की रेसिपी ट्राई करने के बाद आपको पसंद आए तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।